हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके इस अपने यूट्यूब चैनल में, जहां आज हम लोग 13 जुलाई 2020 के Current Affairs देखेंगे। आज डेट है 13 जुलाई 2020, इसलिए इस डेट से जितने भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स बन सकते थे वो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा और वीडियो के एंड में मैं आपसे एक क्वेश्चन जरूर पूछता हूँ, उसका जवाब आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में फ्लिपकार्ट ने कला शिल्प और हथकरघा को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य किस राज्य सरकार के साथ समझौता किया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कर्नाटक। इसका करेक्ट आंसर होगा कर्नाटक। आप मैप में यहाँ से देख सकते हैं, यह है इसकी फ़ोटो। तो फ्लिपकार्ट ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के माध्यम से और कर्नाटक के स्थानीय व्यापार को बढ़ावा बढ़ाने के लिए या बढ़ावा देने के लिए बाज़ार पहुंच प्रदान करेगा। कर्नाटक स्टेट की बात आई है तो कर्नाटक की राजधानी होती है बेंगलोर और मुख्यमंत्री यहाँ कौन है? बी एस येदियुरप्पा, ठीक है। और राज्यपाल कौन है? वजुभाई वाला। और इसरो का मुख्यालय भी कहाँ है? बेंगलोर, कर्नाटक। और कर्नाटक के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? अभय श्रीनिवासन, ठीक है, जिनका पूरा नाम क्या है? अभय श्रीनिवासन ओका। और लोकसभा सीटें यहाँ पर कितनी हैं? लोकसभा सीटें हैं 28, राज्यसभा सीटें कितनी हैं? 12 और विधानसभा सीटें कितनी हैं? 224। नेशनल पार्क क्या है? Anshi national park, Bandipur national park, Rajiv national Rajiv Gandhi national park जिसको नगर होल नेशनल पार्क भी कहा जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं जो एग्जाम से पूछे जा सकते हैं। कुछ बांध के बारे में आपको बता देता हूँ और किस नदी पर पाए जाते हैं ये भी आपको बता देता हूँ, तो नोट करते चलें। आलमट्टी बांध जो कृष्णा नदी पर पाया जाता है, कृष्णा राजा सागर डैम ये पाया जाता है कावेरी नदी पर, और तुंगभद्रा बांध ये तुंगभद्रा नदी पर पाया जाता है, वाणी विलास सागर जो वेदवती नदी पर पाया जाता है, और सूपा बांध जो मैंने आपको बताया हुआ है कि ये काली नदी पर पाया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बांध है, इनको आप प्लीज़ नोट करते चलें। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, हाल ही में किस देश की सेना ने यूनिफिल 2020 के लिए पर्यावरण पुरस्कार जीता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, भारत ने अभी यूनिफिल 2020 के लिए पर्यावरण पुरस्कार जीता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भारतीय सेना है, भारतीय नौसेना। तो लेबनान में, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र, और संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई है? 24 अक्टूबर 1945 में संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई। तो लेबनान में संयुक्त राष्ट्र के अंतरिम बल यूनिफिल में तैनात एक भारतीय बटालियन ने कचरा कम करने, प्लास्टिक का दोबारा इस्तेमाल करने, ग्रीन हाउस और जैविक खाद के गड्ढे बनाने के उद्देश्य से पर्यावरण संबंधी पुरस्कार जीता है। और यूनिफिल की बात है, यूनिफिल क्या है? United Nation Interim Force in Lebanon. एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, United Nations Interim force in Lebanon, जिसको हिंदी में लेबनान में संयुक्त राष्ट्र के अंतरिम बल भी कहा जाता है। इसकी स्थापना 19 कब हुई थी? 19 मार्च, ठीक है, 19 मार्च 1978 में इसकी स्थापना हुई और मुख्यालय कहाँ है? नकौरा, लेबनान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, किस राज्य द्वारा blue is B L U I S app launch किया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा उड़ीसा, इसका करेक्ट आंसर है। तो उड़ीसा भुवनेश्वर भूमि, उड़ीसा भुवनेश्वर भूमि का उपयोग खुफिया प्रणाली नवीन पटनायक द्वारा शुरू की गई है। और उड़ीसा एक क्या है, सर्जक राज्य है जो पहली बार सभी सरकारी भूखंडों में परिवर्तन की निगरानी करने और उन्हें अतिक्रमण से बचाने के लिए अंतरिम अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का उपयोग करेगा। और ब्लूसिस एक मोबाइल आधारित ऐप है, इसकी बात कर रहा हूँ मैं, ब्लूसिस ऐप। तो ये एक मोबाइल आधारित ऐप है, लगभग सभी लोग को पता होगा। तो ब्लूसिस ऐप, ये जितने भी एप्लीकेशन पाए जाते हैं आपके प्ले स्टोर पर पाए जाते हैं। तो ब्लूसिस ऐप एक मोबाइल आधारित ऐप है जो भुवनेश्वर नगर निगम क्षेत्र में अवैध सार्वजनिक भूमि अतिक्रमण को ट्रैक कर सकता है। और उड़ीसा सरकार ने बेहतर सार्वजनिक सेवा वितरण सुनिश्चित करने के लिए या सुनिश्चित करने के लिए ई अतिथि ई भवन H R M S H R M S two point zero H R M S mobile app या O R T P S A O R T P S A ई प्रवेश जैसे अनुप्रयोगों का भी लॉन्च को भी लॉन्च किया है। तो ये आपके जो एच आर एम एस और O R T P S A हैं, ये आपके क्या हैं, एक ई प्रवेश जैसे अनुप्रयोग हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और उड़ीसा की, उड़ीसा के बारे में आप जानते होंगे, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर, और यहाँ पर ये आप फोटो में भी उड़ीसा को देख सकते हैं, ये है इसकी फोटो, उड़ीसा यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, हाल ही में किस मंत्रालय ने एआई आधारित, एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये कंप्यूटर बेस्ड होती है, जिन लोगों ने कंप्यूटर पढ़ी है उनको पता होगा। तो किस मंत्रालय में एआई आधारित डिजिटल प्लेटफॉर्म आत्मनिर्भर skilled employee mapping Aseem A S double E M को शुरू किया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर पहला, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। तो इस मंच का जो उद्देश्य है, रोजगार क्षेत्रों में कुशल कार्यबल की मांग पूर्ति के अंतर को कम करना और सूचना प्रवाह में सुधार लाना। एआई मैंने आपको बताया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, या जिसको हिंदी में आप कह सकते हैं कि कृत्रिम बुद्धि, कंप्यूटर साइंस की यह वह शाखा है जिसके द्वारा मशीनों में इंसानों की तरह सोचने की, समझने की, सम, समझने की क्षमता विकसित की जाती है। और केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री कौन है? महेंद्र नाथ पांडे, ठीक है। यहाँ पे आप फोटो में भी ये सारी चीज़ों को आप देख सकते हैं, मैं पूरी फोटो लेके आया हूँ, इनकी फोटो में आप सारी चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, हाल ही में हॉकी इंडिया के नए कार्यवाहक अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ज्ञानेंद्र निगोमबाम, ठीक है, तीसरा वाला ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ज्ञानेंद्र निगोमबाम, ये है इनकी फ़ोटो, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और फोटो में साफ साफ लिखा हुआ है Gyanendra Ningombam as head hockey India. तो भारतीय हॉकी संघ और भारत में हॉकी खेल को भारतीय हॉकी संघ रेगुलेट करता है, जिसकी स्थापना 20 मई 2009 में हुई थी। और पुरुष हॉकी टीम के कोच कौन है? ग्राहम रीड। और महिला हॉकी टीम के कोच शॉर्ट मॉरिन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में किस एरोस्पेस कंपनी ने भारतीय वायुसेना को 22 अपाचे और 15 चिनुक सैन्य हेलीकॉप्टर डिलीवर किए हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बोइंग, ठीक है, बोइंग इसका करेक्ट आंसर होगा। और इस फोटो में आप यहाँ से पूरा देख सकते हैं, ये बोइंग और ये एरोप्लेन जैसा आप देख रहे हैं। तो बोइंग इंडिया ने भारतीय वायुसेना को हिंडन एयरफोर्स स्टेशन पर आखिरी पाँच A H sixty four E और अपाचे लड़ाकू हेलीकॉप्टर के साथ बाईस new A H sixty four E Apache और C H forty seven I Chinook के भारी भरकम हेलीकॉप्टर को भी भारतीय सेना, भारतीय वायुसेना को सौंप दिया गया है। बोइंग की स्थापना, बोइंग स्थापना कब हुई है? पंद्रह जुलाई 1916 में इसकी स्थापना हुई। और मुख्यालय कहाँ है? शिकागो। और एमडी एंड सीईओ कौन है? डेविड एल चलहोन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, निम्न में से कौन सा देश, कौन सा सबसे बड़ा और दुनिया का सबसे बड़ा दूसरा, सॉरी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा डेटा सेंटर है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा योटा एनम, ये सी वाला ऑप्शन आप देख सकते हैं, योटा एनम यहाँ से देख सकते हैं। तो योटा एनम वन सात जुलाई, इसकी फोटो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, यहाँ से देख सकते हैं। तो योटा एनम वन सात जुलाई 2020, सात जुलाई 2020 को एशिया के सबसे बड़े प्रमाणित टीयर फोर डेटा सेंटर का वर्चुअल उद्घाटन किया गया है। और Yotta NM one data centre building Bharat में सबसे बड़ा टीयर फोर डेटा सेंटर बना है और इसे दुनिया का सबसे, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा डेटा सेंटर होने का भी दावा किया जा रहा है। और यह डेटा सेंटर नवी मुंबई के पल क्षेत्र, पनवेल क्षेत्र में हीरानंदानी फॉरेन सिटी के अंदर स्थित है और इसे योटा एनम वन का नाम दिया गया है। और इसका उद्घाटन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, पॉइंट नोट कर लीजिए, इसका उद्घाटन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी के मंत्री रविशंकर प्रसाद की उपस्थिति में किया गया है। योटा इंफ्रास्ट्रक्चर द्वारा पनवेल डेटा सेंटर पार्क में कुल पाँच डेटा सेंटर बिल्डिंग विकसित की जाएंगी और एनम वन पाँच ऐसी इमारतों में सबसे पहली है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, हाल ही में कौन सा देश स्वच्छ ऊर्जा मॉडल बन गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा अपना अपना ही देश है भारत। तो भारत रीवा में 750, यहाँ से देख सकते हैं फोटो में 750 मेगावाट की, इसका बी ए ऑप्शन ये सही होगा भारत। तो 750 मेगावाट की सौर परियोजना शुरू करने के बाद स्वच्छ ऊर्जा के साथ स्वच्छ ऊर्जा के सबसे आकर्षक वैश्विक बाजार के रूप में उभरा है। और भारत सरकार ने गुणवत्ता वाले सौर उपकरणों की आवश्यकता को पूरा करने के लिए, सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन बनाया। और भारत सरकार ने देश में गुणवत्ता वाले सौर पैनल और बैटरी बनाने की कोशिश कर रही है ताकि विदेशों में उपकरण के आयात की आवश्यकता न हो और बिजली में आत्मनिर्भरता, आत्मनिर्भर भारत का एक अभिन्न अंग है। तो ये आत्मनिर्भर ऐप से related है, तो ये भी नरेंद्र मोदी जी द्वारा ही चलाया जा रहा है। आप अगर मेरी पिछले वीडियो नहीं देखी तो पिछली वीडियो को जरूर देखिए, सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, पूरा आप जरूर पढ़ें, तो इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन जरूर याद रखें, इंपॉर्टेंट होता है। तो इंपॉर्टेंट डे से related जितने भी इंपॉर्टेंट डे हैं मैंने लगभग आपको बताए हैं, अगर नहीं पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको वो भी बता दूंगा। तो भारत रीवा में 750 मेगा जो मैंने आपको बताया पिछला बताया, तो ये जो मत्स्य किसान दिवस तिथि मनाई जाती है ये 10 जुलाई को मनाई जाती है, ठीक है। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, 10 जुलाई को राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस के रूप में मनाया गया है। आप फोटो में देख सकते हैं, राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस 10 जुलाई को मनाया जाता है, ठीक है। और ये जिसको नेशनल फिश फार्मर्स डे 2020 भी बोलते हैं, तो 2020 इस बार का लिए माना गया है। तो राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस 10 जुलाई को मनाया जाता है। और संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन की ग्लोब फिश रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत में दुनिया सबसे बड़ा जलीय कृषि उत्पादक है और दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश बन गया है। तो इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, इसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में जितने भी इंपॉर्टेंट जुलाई से related है उसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यह है आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन। आरबीआई द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2020-21 में कौन सा बाज, राज्य बाजार कर्ज के मामले में शीर्ष पर है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा तमिलनाडु, इसका करेक्ट आंसर होगा। तो तमिलनाडु, यहाँ से आप फोटो में देख सकते हैं, यह है तमिलनाडु। तमिलनाडु पहले स्थान पर है, इसका कितना परसेंट है? सत्रह परसेंटेज है। और दूसरे स्थान पर कौन है? महाराष्ट्र है, जो कि चौ-, चौदह परसेंट पर है। और तीसरे स्थान पर कौन है?
आंध्र प्रदेश है और राजस्थान भी तीसरे ही स्थान पर है जो कि नाइन परसेंट है। ठीक है, तो ये थे इंपॉर्टेंट टेन क्वेश्चन। आज का लास्ट क्वेश्चन जो आप लोग के, के लिए होता है, आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। हाल ही में एस बी आई बैंक में स्मार्ट पेमेंट सुविधा के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो इसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको सबसे मिल, पहले मिले। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.